हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। फाइनली हमारे पास आ गया है MacBook Air M3 chipset वाला। ये लेटेस्ट है एप्पल का मैकबुक एयर सीरीज के अंदर और ये 15 इंचेस वाला है मेरे पास और ये top of the line variant है जो one lakh seventy five thousand rupees का आता है। 135, 155 और 175 तीन यहाँ पे वेरिएंट्स है। उसके बाद आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। Sixteen G B RAM, five one two G B का एस एस डी और यहाँ पे काफ़ी कुछ इसके अंदर चेंज हुआ है। वो क्या चेंज हुआ है वो तो अनबॉक्स करने के बाद ही हमको पता चलेगा। यहाँ पे पीछे से दिखा देता हूँ मैं आपको बॉक्स। तो यहाँ पे इसके सारे डिटेल्स जो है आपको देखने मिल जाएंगे, आप पॉज करके रीड कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर से देखेंगे तो इसका प्राइस लिखा है जो कि है one seventy four nine hundred, यानी कि approximately one lakh seventy five thousand rupees. तो चलिए फटाफट से अपना फेवरेट काम करते हैं, एप्पल प्रोडक्ट की Unboxing. और यहाँ पे है ये मैकबुक जिसकी Unboxing में और मजा आता है। तो ऊपर और नीचे आपको यहाँ पे दो पुल टैब्स देखने मिलेंगे, इनको बस पुल करना है और ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे बॉक्स को बस हमको इस तरीके से ऊपर पुल करना है और ये ओपन हो जाता है। और यहाँ पे हमारा मैकबुक जो है ये रखा हुआ है। चलिए इसको भी इस तरीके से पुल करके हम बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ दिया है। तो यहाँ पे एक ब्रेडेड मैगसेफ केबल दी हुई है जिसके एक एंड में टाइप सी है, दूसरे एंड में मैगसेफ है और ये कलर भी यहाँ पे सेम है हमारे मैकबुक जैसा। फिर हमको कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं इसके अंदर, जिसमें मेरी सबसे फेवरेट चीज एप्पल स्टिकर, और ये भी मैकबुक के कलर में ही है। और इसके अंदर आता है ये 35 वॉट का dual port USB C charger. तो यहाँ पे इसको भी मैं निकाल के आपको दिखा देता हूँ। ये एप्पल की तरफ से एक नया चार्जर है जो मैकबुक एयर के साथ आपको मिल जाता है। आप अलग से भी चाहे तो इसको खरीद सकते हैं और इसको यहाँ से पुल करके आप निकाल भी सकते हो और जिस रीजन में आप ट्रैवल कर रहे हो वहाँ का भी ये प्लग जो है आप लगा सकते हैं। अब मैकबुक को इस रैपर में से निकालने की बारी, तो यहाँ पे ये मुझे और भी अच्छा लगता है। इसको इस तरीके से बस खींचिए और यहाँ पे आपका मैकबुक जो है वो बाहर आ जाएगा। इसको भी पुल कर देता हूँ और ये है मिडनाइट कलर में Macbook Air M3 chipset वाला। और ये मिडनाइट कलर जो है ये थोड़ा सा मुझे ब्लूइश लग रहा है। जो दूसरे मैकबुक्स में मिडनाइट आता है वो ज़्यादा ब्लैक की तरफ रहता है। तो यहाँ पे बस वो मैकबुक भी है, दिखा देता हूँ, M3 मैक्स चिपसेट वाला। तो ये अगर आपको साइड बाय साइड दिखाओ तो थोड़ा सा दोनों में आपको डिफरेंस देखने मिलेगा कलर में। तो इसका कलर काफी खूबसूरत लग रहा है। अब इसको Setup कैसे करना है आपको फटाफट बताता हूँ। यहाँ पे आपको बस इसका लिड जो है ये ओपन करना होता है और ये अपने आप जो है ऑन हो जाता है। ये पेपर देखिए मैं निकाल देता हूँ, यहाँ पे ये ऑन हो गया। फर्स्ट बूट जो है आपको खुद करने की जरूरत भी नहीं है, खुद ब खुद ऑन हो जाएगा। ये हेलो वाली स्क्रीन भी आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी। और उसके बाद आप बस स्पेस बार दबाइए या कोई भी की दबाइए और बस आपको अपनी लैंग्वेज चूज करनी है। लैंग्वेज के बाद आपको रीजन सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपने ऑफिस या घर के वाईफाई से कनेक्ट कर लीजिए इसको। वाईफाई का पासवर्ड डालने के बाद इस स्क्रीन पे आप आ जाएंगे जहाँ पे ये बोलेगा आपको पुराने मैकबुक से रिस्टोर करना है, तो आपको करना है तो पहला वाला ऑप्शन चूज कीजिए। अगर आपको विंडोज पीसी से इसके अंदर पूरा माइग्रेट करना है, सारा डेटा यहाँ पे लेना है तो वो भी चूज कर सकते हैं। अगर आप इसको as a new device setup करते हैं तो नॉट नाउ पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप नॉट नाउ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको अपना एप्पल आईडी पासवर्ड वगैरह एंटर करना होगा जो आपके पास पहले से है, या फिर आप नया बना सकते हो। और जितना सिंपल एक आईफोन या एक एंड्रॉइड फोन को Setup करना है उतनी आसानी से आप इसको भी Setup कर सकते हैं। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। गाइस मैंने इसको Setup कर लिया है फुली और अपने हिसाब से जो है सारी चीज़ें कस्टमाइज भी कर ली है, आप भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया। और यहाँ पे इसको यूज़ करने में काफ़ी मज़ा आ रहा है मुझे। ये 15 इंच का फॉर्म फैक्टर काफ़ी ज़बरदस्त है, बहुत ही हल्का है ये मैकबुक। यहाँ पे पूरा कंप्लीट जो है आपको एल्यूमिनियम का बिल्ड देखने मिल जाता है। बॉटम में भी आप देखेंगे फुल एल्यूमिनियम है, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है काफ़ी कमाल की रहती है। चार आपको यहाँ पे रबराइज ग्रिप्स मिल जाती है ताकि ये आपके टेबल पे यहाँ वहाँ स्लिप ना हो। एक हाथ से आप इसको इजीली ओपन कर सकते हो और ये ही मैकबुक्स की जो है खासियत होती है। बहुत ही अमेजिंग बिल्ड क्वालिटी है। आप कैसे भी रखो, देखो यहाँ पे मैं आपकी तरफ इसको घुमा देता हूँ और एक फिंगर से मैं इसको लिफ्ट करता हूँ तो इसका बॉटम पार्ट जो है ये लिफ्ट नहीं होगा। इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको और किसी भी लैपटॉप में नहीं मिलेगी। और आपके जो नए मैकबुक्स है इनकी Design लैंग्वेज ऐसी है कि कंप्लीटली फ्लैट है, तो आप इसको इजीली कैरी कर सकते हैं किसी भी बैग में और बहुत ही आसानी से जो है ये आपका साथी बन जाएगा जब आप ट्रैवल कर रहे हो तो। और वेट भी इन्होंने इतना हल्का रखा है इसका, सिर्फ one point five one K G यानी कि डेढ़ किलो है, और डेढ़ किलो वो भी इतने बड़े एरिया में जो है वेल डिस्ट्रीब्यूटेड है, जिससे आप बहुत ही आसानी से इसको कैरी कर पाएंगे। अब इसके I/O Ports चेकआउट करते गए तो यहाँ पे आपको इसके सारे ऑलमोस्ट I/O Ports मिल जाते हैं। यहाँ पे दो यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिलते हैं आपको, जो कि यूएसबी 4 पोर्ट है और थंडरबोल्ट सपोर्ट करते हैं। और इसी के साथ मैगसेफ 3 वाला यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। ऑपोजिट साइड पे अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे मिलता है आपको एक three point five M headphone jack, जिसमें आप हेडफोन लगा सकते हैं। और ये आप वंडर कर रहे होंगे या सोच रहे होंगे क्या हम इसके अंदर हमारा एसडी कार्ड कैसे लगाएंगे, हम इसके अंदर हमारे इथरनेट केबल कैसे लगाएंगे। तो बहुत ही सिंपल है, एक नॉर्मल सा यूएसबी टाइप सी वाला आपको हब लेना है, जैसे मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। इसके अंदर इथरनेट पोर्ट भी होता है, इसके अंदर आप अपना रेगुलर पेन ड्राइव लगा सकते हो, एसडी कार्ड लगा सकते हो। ये सारी चीजें बड़ी आसानी से इस पे आप यूज कर सकते हो। और मैकबुक्स के लिए खास तौर पे एक्सेसरीज का सपोर्ट जो है बहुत जबरदस्त होता है। अब इसके Display की तरफ नजर डालें दोस्तों, बहुत ही फैंटास्टिक यहाँ पे आपको Display मिलता है। 15.6 इंचेस का Display है ये डायगनली, और यहाँ पे आपको 500 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, जो इंडोर वर्क के लिए फैंटास्टिक है। आउटडोर भी आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। और इस Display के अंदर आपको ट्रू टोन की टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है। साथ ही पी थ्री वाइड कलर मिलता है, जो कि इसके Display को काफी कलर एक्यूरेट बनाता है। आप आराम से इस पे Video Editing भी कर सकते हो, मूवीज देख सकते हो, और इसके जो व्यूइंग एंगल्स है वो भी बहुत ही कमाल के, आपको इसमें काफी मजा आएगा कंटेंट को व्यू करने में या फिर फोटोज या वीडियोज एडिट करने में। M1 और M2 chipset वाले मैकबुक एयर्स के मुकाबले यहाँ पे Speakers भी जो है इंप्रूव्ड है, और आपको यहाँ पे 6 Speakers Setup मिलता है। ये हाई फिडेलिटी Speakers है। साथ ही आते हैं फोर्स कैंसलिंग वूफर्स के साथ और वाइड स्टेरियो साउंड भी आपको ये देंगे। तो आइए इनकी जो स्पीकर की क्वालिटी है और लाउडनेस है आपको सुनाता हूँ। तो Speakers काफी मजेदार है गाइस, और यहाँ पे आराम से आप इस पे मूवी देखना है, आपका काम करना है, जो भी करना है देख सकते हैं, काफी मजा आएगा आपको। और इसके वेबकैम की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको टेन एटी पी का वेबकैम मिलता है, जिसको फेस टाइम एच डी कैमरा कहा जाता है। Ten eighty P H D quality की वीडियो जो है वो रिकॉर्ड कर सकता है, इससे आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह कर सकते हो। 3 माइक्स का सपोर्ट है, और यही माइक्रोफोन से अभी आप मुझे सुन रहे हो। मैंने अपने स्टूडियो के माइक्स नहीं, इसी माइक से अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये टाइप की क्वालिटी आपको मिलेगी। बाकी एनहांस करना है आपको और तो आप अपने आईफोन का कैमरा भी इस्तेमाल कर सकते हो। बस आपको आईफोन को नज़दीक लेके जाना है और ये हो जाएगा। माइक भी आईफोन का इस्तेमाल कर सकते हो, एक्सटर्नल माइक भी आपको लगाना है वो लगा सकते हो, एक्सटर्नल वेबकैम लगाना है तो वो भी लगा सकते हो। अब कीबोर्ड की अगर बात करेगा तो यहाँ पे एक आपको ह्यूज कीबोर्ड देखने मिलता है विथ फुल फंक्शन कीज। यहाँ पे F1 से F12 सब कुछ आपको मिल रहा है और यहाँ पे आपका जो टाइपिंग का एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा रहेगा इसके साथ और कोई इशू इसमें आता नहीं है। मैक के कीबोर्ड बहुत अच्छे रहते हैं। साथ ही यहाँ पे आपको एक टच आईडी सेंसर भी देखने मिलता है, तो इसी से आप जो है अपने मैकबुक को लॉक कर सकते हैं, टच करते ही अनलॉक हो जाएगा। इसी से आपकी पेमेंट्स वगैरह सब कुछ हो जाएंगे, जो भी ऐप परचेस करना है, कुछ भी करना है आपको। उसके नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक ट्रैक पैड मिलता है जो काफ़ी बड़ा ट्रैक पैड है और मैं कोई भी एक्सटर्नल माउस वगैरह का इस्तेमाल नहीं करता Video Editing के लिए। बहुत ही आसानी से सब कुछ जो है यहाँ पे हो जाता है। अगर आप वीडियो एडिटर हो तब भी आपके लिए अच्छा है और अगर आप नॉर्मल यूज़ करना चाहते हैं तब भी आपके लिए अच्छा है। देखिए वेब ब्राउजिंग के लिए भी अच्छा है, सब कुछ सही है। फोर्स टच होने की वजह से यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें अमेजिंग तरीके से इसके साथ कर सकते हैं। उसका साइज़ काफ़ी अच्छा है जिससे आप प्रॉपरली इसको यूज कर पाएंगे। गाइस ये Macbook Air M3 15 inches वाला है मेरे पास, उसके Specifications मैं आपको बता देता हूँ फटाफट से। तो इसमें नया M3 chipset है एप्पल का जो लेटेस्ट है उनकी तरफ से और काफी अमेजिंग चिपसेट है। इसमें 8 कोर का सीपीयू, 10 कोर का आपको जीपीयू मिल जाता है, 16 कोर का न्यूरल इंजन मिल जाता है जो AI के लिए काफी फैंटास्टिक है। 8 और 16 जीबी के रैम ऑप्शन मिल जाते हैं आपको और उसको आप अपग्रेड कर सकते हो अप टू 24 जीबी और आपको बेस स्टोरेज वेरिएंट मिलता है 256 जीबी का, फिर 512 का भी ऑप्शन है और फिर आप उसको अपग्रेड कर सकते हो अप टू 2 टेराबाइट। कैसे अपग्रेड करना है, कैसे कॉन्फ़िगर करना है वो आगे बताऊंगा मैं आपको। अब इसके Performance के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे पहले के सभी मैकबुक एयर मॉडल्स के मुकाबले, चाहे इंटेल वाला हो, M1 chipset वाला हो या M2 chipset वाला हो, इस सभी के मुकाबले आपको फास्टर इमेज एडिटिंग फोटोशॉप में मिलेगी, फास्टर Video Editing भी मिलेगी आपको फाइनल कट प्रो में और फास्टर Gaming भी आपको यहाँ पे देखने मिलेगी। ये ब्लैक मैजिक स्पीड टेस्ट हम यहाँ पे कर रहे हैं, एसएसडी स्पीड जो है वो चेक कर रहे हैं और यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 2900 Mbps रीड और राइट स्पीड दोनों आपको देखने मिलेगी। थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता है एवरी टाइम जब वो रीड और राइट करता है, बट ये काफ़ी डिसेंट है और यहाँ पे आपको Performance इसमें रीड और राइट स्पीड में अच्छा देखने मिलेगा। Gaming में भी इंप्रूवमेंट आया है। डेथ स्ट्रैंडिंग डायरेक्टर्स कट, ये गेम यहाँ पे मैं खेल रहा हूँ आपके सामने और बड़े ही अच्छे तरीके से आप यहाँ पे गेम खेल सकते हैं विदाउट एनी लैग या फ्रेम ड्रॉप। 60 FPS constant आपको ये गेम में देखने मिल रहा है यहाँ पे। और रैम यूजेज भी अगर आप देखेंगे तो हार्डली सिक्स जीबी रैम जो है यहाँ पे यूज हुआ है, तो सिक्सटीन जीबी रैम नहीं भी आठ जीबी रैम है तब भी आप ये गेम खेल पाएंगे इसके ऊपर। अभी जो एक्स्ट्रा Performance है आपको देखने मिलेगा इसके External Display Support के अंदर। सबसे पहले यहाँ पे आप दो एक्सटर्नल Display इसके साथ जो है कनेक्ट कर सकते हैं विद द लिड क्लोज, तो ये भी इसके अंदर ऑप्शन है जो कि पहले मैकबुक्स के अंदर था नहीं। तो एंटरप्राइज अगर यूजर है आप और इस तरीके से आपको बड़े Display पे काम करना है, बड़े आसानी से कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं यहाँ पे Video Editing कर रहा हूँ, कोई भी लैग मुझे महसूस नहीं हो रहा है External Display पे। और अगर AI फीचर्स की बात करें इसके, तो ये जो लैपटॉप है ये वर्ल्ड्स बेस्ट कंज्यूमर लैपटॉप है फॉर AI। अब क्योंकि इसके अंदर ये 16 कोर का न्यूरल इंजन है तो ये काफी मदद करता है AI में, और AI का एक ब्रॉड इकोसिस्टम मिलता है आपको मैकबुक्स के लिए, जिसके अंदर आप गुड नोट्स सिक्स के अंदर AI मैथ असिस्टेंट का इस्तेमाल कर सकते हो। पिक्सलमेटर प्रो में ऑटोमेटिकली फोटोज को एनहांस कर सकते हो, बैकग्राउंड नॉइज को रिमूव कर सकते हो वीडियो क्लिप से कैपकट के अंदर, और सिमिलरली आप ब्लरी फोटोज को अनब्लर भी कर सकते हो। और AI के अमेजिंग ऑन डिवाइस Performance की वजह से आप प्रोडक्टिविटी और क्रिएटिविटी के ऐप्स भी यूज कर सकते हो जो AI का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कैनवा, माइक्रोसॉफ्ट का को पायलट जिसके अंदर आप AI के काफी सारे अमेजिंग फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं for Microsoft 365, again Canva and Adobe Firefly. Final Cut Pro में Video Editing अगर आपको करनी है तो ये मैकबुक पे आप आराम से कर सकते हो। यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे स्क्रबिंग कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको। 4K multi layer multi cam footage है, यहाँ पे तीन लेयर्स है, वन टू एंड थ्री, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम आपको इसमें जो है देखने नहीं मिलने वाला। और यहाँ पे मैंने जो व्यू है वो भी बेटर क्वालिटी पे रखा है, बेटर Performance पे नहीं। अगर Performance पे रखेंगे तो और आपको जो है स्मूथ देखने मिलता है बहुत सारे जो लो एंड के डिवाइसेज है उनमें, लेकिन इसमें कोई ज़रूरत नहीं है वैसा करने की। अब यहाँ पे रेंडर कितने देर में होता है, ये टेन मिनट फोर्टी सेवन सेकंड्स का वीडियो देखते हैं। मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड रेंडरिंग जो है वो ऑफ रखा है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। प्लेबैक में बैकग्राउंड रेंडर जो है वो ऑफ है। यहाँ पे बस मुझे जाना है, इसको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। और यहाँ पे एक बात आपको बता दूं कि इसकी जो Battery है it is currently at forty eight percent. ऐसा भी नहीं कि हंड्रेड परसेंट चार्ज है, ऐसा भी नहीं कि यहाँ पे मैंने कोई चार्जर कनेक्ट किया हुआ है। अब यहाँ पे मुझे बस सेटिंग में जाना है, यहाँ पे मुझे सोर्स सेलेक्ट करना है एच डॉट टू सिक्स फोर और ये पाँच जी बी का जो है आउटपुट निकाल के दे रहा है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे करते हैं इसको सेव पे क्लिक और यहाँ पे रिप्लेस पे क्लिक करते हैं कि ऑलरेडी प्रोजेक्ट था मेरे पास, इसको यहाँ पे स्टार्ट कर देता हूँ मैं। और यहाँ पे इसको मैं बीच में ला के रख देता हूँ ताकि आपको सामने नज़र भी आए कि बैकग्राउंड टास्क क्या चल रहे हैं और कितना परसेंट हुआ है ये रेंडर। तो गाइज यहाँ पे 95% के आसपास हम आ चुके हैं and in just five and half minutes और 100% हो गया। तो यहाँ पे जितने जीबी की फाइल थी उतना ही टाइम इसने अप्रॉक्सीमेटली लिया है रेंडर करने के लिए और फैंटास्टिक Performance है यहाँ पे अगर आप Video Editing करते हो तब भी। Macbook Air M3 15 inches के अंदर 66.5 वाट आवर की Battery इस्तेमाल की है एप्पल ने, जो कि इसको 15 आवर्स का वायरलेस वेब ब्राउजिंग का बैकअप देता है। साथ ही 18 आवर्स का एप्पल टीवी प्लस के ऊपर आप वीडियो भी देख सकते हो। और इसके अंदर अगर चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था ये 35 वॉट का चार्जर मुझे यहाँ पे मिला, लेकिन अगर आप चाहे तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको 70 वॉट का एडाप्टर भी मिल सकता है। और वो कैसे पॉसिबल है अभी मैं आपको जब Pricing और variants बताऊंगा तब आपको समझाता हूँ। गाइस वायरलेस टेक्नोलॉजी के अंदर इंप्रूवमेंट भी किया है इन्होंने। यहाँ पे वाईफाई सिक्स ई जो है वो आ चुका है। MacBook Air M2 के अंदर आपको वाईफाई सिक्स ही मिलता था, ये एक इंप्रूवमेंट है। बाकी ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट तो है ही इसके अंदर। अब यहाँ पे Pricing की बात करते हैं और इसके variants की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आपके तीन वेरिएंट जो है 15 इंचेस वाले में नजर आ रहे हैं। 13 इंचेस अगर दिखा दूं तो यहाँ पे ये स्टार्ट होता है one lakh fourteen thousand nine hundred rupees से और ये जाता है अप टू 155 तक। और 15 इंचेस वाला जो अभी हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, देख रहे हैं, जिसका Review बना रहे हैं, वो शुरू होता है 135 से। अब यहाँ पे 135 में आपको 8 कोर का सीपीयू, 10 कोर का जीपीयू एट जी बी रैम मिल जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी मिल जाएगी। अगर आप अपग्रेड करते हो इसको वन फिफ्टी फोर वाले वेरिएंट पे जाते हो तो यहाँ पे आपको एस एस डी जो है वो डबल मिल जाती है, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिल जाती है। बट हमारे पास जो यहाँ पे वेरिएंट है it is top of the line. इसके अंदर आपको एट कोर का सी पी यू, टेन कोर का G P U, sixteen G B RAM मिलता है और फाइव वन टू जी बी की एस एस डी मिलती है। इसको और आपको अपग्रेड करना है वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पे बस मुझे सिलेक्ट करना है, इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं ट्वेंटी फोर जी बी रैम भी इसके अंदर डाल सकता हूँ। मुझे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा देने होंगे और ये जो रैम है आपको परचेस करने के टाइम पे सिलेक्ट करना होता है, बाद में आप इसको अपग्रेड नहीं कर सकते। फिर उसके बाद आपको एस एस डी अपग्रेड करना है तो वो भी आप कर सकते हो, लेकिन एक्सटर्नल एस एस डी आप लगा सकते हो, थोड़ा सा सस्ता पड़ जाता है। पाँच सौ बारह जी बी अगर आपने लिया तो उसके बाद एक्सटर्नल एस एस डी भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। पावर अडेप्टर में जैसे मैंने आपको बताया था सेवेंटी वॉट वाला पावर अडेप्टर भी आप चूज कर सकते हैं। देखिए थर्टी फाइव वॉट पे रखता हूँ तब भी प्राइस वही है, सेवेंटी वॉट पे रखता हूँ तब भी प्राइस वही है। चॉइस आपकी, आपको जो लेना है आप ले सकते हो। और सभी मैकबुक एयर मॉडल्स के ऊपर एट थाउजेंड रुपीज़ का एच डी एफ सी का कैशबैक भी है, तो आप जब परचेस करेंगे अपने H D F C card से तो आपको eight thousand rupees instant discount भी मिल जाएगा। तो गाइस ये है पूरी कहानी MacBook Air M3 chipset वाले की और 15 इंचेस वाला मॉडल मुझे बहुत ही फैंटास्टिक लग रहा है। आपको जो भी काम है वो सारा काम इसके ऊपर जो है बड़े आराम से आप कर सकते हैं। देखने में भी फैंटास्टिक है, Performance भी अमेजिंग है और बैटरी लाइफ भी जो है इसमें आपको काफी अमेजिंग मिलेगी। और Video Editing भी जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन to be on the safer side बस जो आठ जीबी रैम वाला बेस वेरिएंट है उसको आप अपग्रेड करना सोलह जीबी रैम में and you are good to go, आप कर सकते हो Video Editing भी आराम से। और इसका प्राइसिंग भी काफी इन्होंने अफोर्डेबल ही रखा है। जो थर्टीन इंचेस का बेस वेरिएंट है वो वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड ऑलमोस्ट से स्टार्ट होता है और 15 इंचेस वाला जो है वन थर्टी फाइव से प्लस आपको डिस्काउंट वगैरह मिल जाते हैं। एजुकेशन प्राइसिंग में जाएंगे तो और डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, जीएसटी अगर क्लेम कर सकते हो तो और डिस्काउंट मिल जाएगा। ये सब आप पे डिपेंड करता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में वहां से जाके इसको आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों MacBook Air M3 chipset वाला 15 इंचेस वाला मॉडल। आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.